सिरी राग महला चोथा पहले पहरे रेण के वनजार्या मित्रा हर पाया उदर मजहार हर त्यावे हर उच्रे वनजार्या मित्रा हर हर नाम समार पहले पहरे रेण के वनजार्या मित्रा जिमें मैं कल बेंती कीती सी कि संसार दे अंदर जिमें कोई वपारी बंदा वपार करनवास ते तुर्दा है ते ओ दिन दे हर पल दी सार रख दे है कि किस पल दे अंदर मैंनो किन्ना लाब हुया किन्ना नुकसान हुया किन्ना समा अंग्देनाल वर्तदा है ता गुरु पाथ्षा जी भी सानू समझा रहे ने कि ये जिन्दगी भी एक वनजारे दी तरह है ऐस संसार दे अंदर असी वनज कर्म आये हैं पाव के असी जिन्दगी जीनी है ते असी अपने हर पालदा हर पहरदा लेखा जोखा करना है कि किते असी कुछ ऐसा ता नहीं कर रहे जिस करके साड़े आत्मक जीवन विच काटा पहरया हुए ता सानू सोचना चाईदा है समझना चाईदा हर बंदेनों हर पालनों ठीक तांग्देनाल गुजारे चंगा सोचे चंगा बोले चंगा करे पहले पहरे रैन के वनजारया मित्रा अधर मजहर उदर दा मतलब पेट मजहर दा मतलब विच तां हे जीवन जीन वासते आए वन जारय मित्र जिन्दगी दा जो पहला पहर है तो ए है कि प्रभूने जीवन माँ दे पेट विच निवास दित्ता जीवन दा जिन्दगी दी राद दा पहला पैर के जी मनुख नू मां दे पेट दे अंदर पाया गया मतलब निवास मिलेया हर त्यावे हर उच्रे वन जारे आमित्रा हर हर नाम समार समार दा मतलब याद कर दे ता मां दे पेट विच हर त्यावे हरी दे त्यान विच है हर उच्रे हरी नू याद कर दा है पर हर नाम समार समार दा मतलब संभाली रखदा है नाम दा मतलब हुकम हरी दे हुकम नू संभाली रखदा है यानि हरी नू त्याना, हरी नू उचारन करना, हरी नाम नू संभारना, एदा सारी पंक्ती दा जो पावर थे न, ओ एए कि जीव मान दे गरब दे अंदर रभी हुकम दे अंदर जिन्दगी जी रहा हुंगा है। जो मान दे पेट विच उनू समा मिलेया है। हर जापदा मतलब हरी नू जान के, समझ के, यानि रभी हुकम विच रह के, अगन दे अंदर वी बंदा जिन्दा रहा। अगन दे अंदर वी उसनू जीवन मिलेया। हुन मान दे पेट अंदर जो अगन है, अगन दा मतलब है नहीं के अंदर को याग बाल दिये भी, अगन दा मतलब है निग्ग। ते अंदर हर इंसान दे निग गय टेमप्रेचर है, जे वो टेमप्रेचर बिलकुल कट गये, ताहां बंदे दी मौत हो सकती है। और जे टेमप्रेचर बहुत ज्यादा वाद जाये, ताहां बंदे दी मौत हो सकती है। ते ओ अंदर ला जो टेंपरेचर है ओ ही साड़ी खुराक नो गलांदा भी है उस टेंपरेचर देना ली साड़ा जीवन जो है चल रहा है ता गुरु जी कहन ने जीव जिड़ा है रभी हुकम दे अंदर रभी हुकम दे अंदर रहके अगन दे अंदर भी जीवया पाव के मा मां दे पेट दे अंदर उसनों रभी हुकम दे अंदर जीवन मिलेया। मां पे उने अपने बच्चे नु वेखेया। गुर्मुख दा मतलब गुरु दे दसे राते चलके। कारभी चार दा मतलब विचार करके। ता गुरु पात्षा जी कहने ने हे प्रयाणियों जिदी वस्तु है उस प्रभु नु चेते रखो। और गुरु राहीं प्रभु दे गुनादा विचार आपने मान विच करो। प्रभु दे गुनादा विचार आपने मान विच करो। उन जिसकी वस्तम मतलब सिरफ एक बच्चा ही नहीं है की राबदी वस्तू है हर एक वस्तू ही खुद्रत दीए हर एक वस्तू ही राबदीए एठे कुछ हुई ऐसा नहीं cev कि से रबी शक्ति तो अलावा किसे ने कुछ देवी देवते ने बनाया हुए, पीर फकीर ने बनाया हुए, यानि जो दातान दा मालक है ना, उनु चेते रखो, ते उनु चेते रखन दाटांकी एक गुर्मुख विचार के गुरू दी शर्नी पैके उदे गुणानु विचारो, मतलब ओदे गुणानु इंपलीमेंट करो, जिस्ती हारिक वश्तु है, ते ओदे गुणानु अपने जीवन दे अंदर तार्न करो, कहो नानक प्राणी पहले पहरे हर जपिये किर्पातार, किर्पातार दा मतलब जे किर्पा करे, हर जपिये दा मतलब हरीनु जपन दा जपना जानना सांज पानी प्रभू दे नाल सांज पानी रभी गुनानों अपने जिंदगी विच इंप्लीमेंट करना ता गुरु जी कहने ने हे प्राणी जे प्रभू रहमत करे ता जिंदगी दी रात दे पहले पहर विच राब दे नाल सांज पाई जा सकती है रभी गु थी पाएदा मतलब प्रभून उचाहड़े किसे हूर दा प्यार रब्री गुना नूचाहड़े साचन उचाहड़े चूट फरेव दा प्यार विकारां दा प्यार ताग गुरु पाथ्षा जी कि ने हरी नाम दा वन्जिकर्न आये हे जीव वन्जारे जिंदगी दी रात दे दूजे पहर विच जीव दा जो मनुख दा माने ओ प्रभू नुपोल के किसे होर दे प्यार विच लागे जन्द है रभी गुणानों कोल के और गुणा दे विच प्यार लागे जन्द है साचनों बंदा पुल जन्द है चूठ विच प्यार पाबिन्द है मेर तेर दे वितकर्यां विच प्यार पाबिन्द है वैर विरोध विच प्यार पाबिन्द है दो नंबर दे तंद्यां दे अंदर प्यार पाविंद है, रबन उचाटके, रभी गुणान उचाटके, किसे होर दे प्यार विच बंदा पैजन दै, जिंदगी दा दूजा पैर मेरा मेरा कार पालिया है, वणजारया मित्रा ले मात पिता गल लाए, गल लाए दा मतलब गल लालिन देने, ले दा मतलब ले के, कि ये वणजारया मित्र ये मेरा पुत्तर है, ये मेरा बच्चा है, ये आख आख के बालक नूँ पालिया जंद है, और बच्चे नू माँ बच्चा करके पाल देने और बच्चे नो अपने गले देना लाला पाल देने प्यार कर देने। बच्चा करके पाल देने और बच्चा करके पाल देने। जो देवे इसे ना जाना है मूरा दित्ते नो लपताए। मूरा दा मतलम मूरख कि जो प्रभू देन वाला है मूरख मनुख उन्नो नहीं जानदा। ओधनाल अपनी सांज नहीं पानदा। रभी गुनादा ता आरनी नहीं हुंदा। दित्ते नो लपताए। जेड़ी चीज ती पुत्तर आदिक मिलेया है ना। ओधनाल बंदा लपट जानदा है। ओधनाल मू करना शुरू कर दिनदा है। उन्ने दा मतलब है नहीं कि बच्चेया नल प्यार ना करो। बच्चेया नल प्यार करना हर माँबाप दा हक है फरज है। पर राब नू कूल जाना। रभी गुनानू कूल जाना। सचाई नू कूल जाना। और सचाई नू गुना नू कोल के बच्चेया नल मू करना और बच्चेयां दे अंदर भी ओगन पार देने एक अदे भी ठीक नहीं है बच्चेया नल प्यार करना, बच्चेयां दा सदकार करना, उनना नू पालना चंगे उननु सहूलता देनिया, चंगी सिक्षा देनी, हर मावदा बाप दा फरज है, पर नाल एवी फरज है ना कि साचनु बेश बना के मावदा जिंदगी जीवे, जे मावदा साचनु बेश बना के जिंदगी नहीं जेनेगे, ताँ फिर बच्चेयां दे अंदर भी तो दी रहमतनों को लुजन्द है, ते दो कुछ दित्ता है, ओधिनाल मो पालेने। कोई गुर्मुख हुवै, सो करे विचार, हर त्यावै मन लिवलाए। गुर्मुख दा मतलब गुरू दे दस्से रात तुर्नवाला। कोई विर्ला है, जो गुरू दे शर्नी पहिंदा है, ते गुरू दे शर्नी पहे के, ओधिनाल दी विचार कारदा है, हर त्यावै मन, ओपने मन दे अंदर रब्भी गुनानों याद रखदा है, लिवलाए दा मतलब लगन लगा के, कोई विर्ला जो गुरू दे चर्ना दी शर्न लेंदा है, ओव असलियत दी विचार कारदा है, और अपने मन दे अंदर लगन लगा के, रब्भी गुनानों हमेशा चेते रखदा है, रब्भी गुनानों हमेशा फॉलो कारदा है, कोई विर्ला हुनदा है, ते ओ विर्ला क अपने जीवन विछ पानी चाही दिये। अपने बच्चानु पालता है अपने फर्जानु कूरया कारता है पर निरले परेंदा है गुनादा तारनी हम दे अगना और पापा अपरादा तो बच्या रिंदा है ते भी ऐसा बंदा आत्मक मोते नहीं मारता। तीजे पहरे रेन के वण जारया मित्रा मन लगगा आल जंजाल। आल जंजाल दा मतलब आल दा मतलब हुंदा है कारक। आल दा मतलब कारक। जंजाल दा मतलब जंजाल विच चंबेले कारदे चंबेले। आल जंजाल कारदे कजी कारदे तंदे। हुआ ऐसे पहला बहुत वार विचार कर चुक्ते हैं कि करने तेसी काम नहीं जो सी कर रहे हैं काम कर दें काम ही तंदे बन जंदे ने, जंजाल बन जंदे ने, जाल बन जदो बन्दा साचन वाधार बनाके काम कार्डाय मां ओदन ओदे काम ही पगती बन जंदे ने, तरम बन जंदे ते जदो बंदा साचनों चाड़के चू उठर लालचनों बेस बना के काम कारदा है एदे कीते हुए उसारे काम ही एदे वासते कजिगे बन जन्दे। तान चित्वे तान संच्वे वनजारया मित्रा हर नामा हर नासमाल एथे तान नहीं पढ़ना जे तान पढ़ांगे ताँ पाठ गल्थ हो जाएगा तन तायोग एथे तान पूला बोलने तान दा मतलब पैसा तान चित्वे चित्वे दा मतलब चितार दे तान संच्वे संच् इकठा करदे, जोड़ दे, बंदा फिर की करदे, सच्चे गुना ना लो, राब ना लो, टूटके, के ता नहीं चितार दे, ता नहीं इकठा करदे, हर नामा हर ना समाल, कदे वी रब्वी गुना नो अपने मन विच नी समालदा, कदे वी गुना नो इंप्लिमेंट नी करद बस पोल ए थी हो रही है पैसा कमाना साड़ा हक है पर गुनानु बेश बना के साचनु बेश बना के सची तरम दी किर्थ करके लेकिन दो नमबर दे तंदे साचनु चाड़ के केवल तांदे पिछे पैजाना एक कदे भी ठीक नहीं है एसाड़े आपने लिवी और समाज भी नुकसान दाए ता गुरु जी केंदे ने मनुखिते पोल कर रहा है कि रभी गुनानु ते चाड़ दिन दे केवल तानवारे ही सोचदा और तानु ही इकठा करदा रहे हर नामा हर हर कदे ना समाले दे होवे अंत सखाई अंत दा मतलब अखीर नू सखाई दा मतलब सहा हर नामा दा मतलब रभी गुन रभी गुनानु एक कदे वी नी संभाल रभी गुना देन आले कदे सांज नहीं पन दा रभी गुनानु जिंदगे विच इंपलिमेंट नहीं कर दा जेड़ी प्रबुदी सिप्त सला अंतनु साथी बनना है, सहाइक बनना है, आत्मक जीवन विच जिनने साथ देना है, जिनना रभी गुणाने आत्मक जीवन विच साथ देना है, प्रबुदे मिलाप दा सहयोगी सहाइक बनना है, खुशी दा साधन बनना है, इनसानिगत जिनना करके होनी है उन्नों एकदे भी नी संभालदा आखिर गुणा नहीं सहाइक बनना ना साड़ा खुशी वेचे अनांद खेड़े परसंता दे अंदर चाड़ दी कलावास ते गुण चाही देने है ते बन्दा उन्ना गुणा नों कदे भी संचत नहीं कारदा आम जो जनता है बहु अप्तों बचान देने एतन संपै माया चूठी अंत छोड चलेया पश्टाई एतन माया दा मतलब माल तन संपदा संपै दा मतलब प्रोपर्टी ता गुरु जी कहने ने एतन पदारत माया इस सदैमी साथ निबानवाले नहीं जो चूठनू बेस बना के कठे कीते ना तन द आदिक ए आत्मक जीवन विच साथ देन वाले नहीं अंत छोड चलेया पश्टाई आखर नोई तन दौलत एथे ही छड़ जन्द है कि पश्टन्दा है आज तक कदे भी तन दौलत किसी दिन आलता नहीं गया ता एदा मतलब ए नहीं कि यसी तान इकठा ना करिये जां पैस ना कमाई गल ए नहीं है गल ए है कि दो नंबर दे तन्दे करके माडे करम करके रिश्वत लेके चोर बजारी करके दो नंबर दे तन्दे करके दुप्लिकेट दमाईया वेच के खान पीन वाले समाना विच मिलावट करके ए पापता ना करिये क्योंकि नालते कुछ जाना न ना ते जदो नाल कुछ नहीं जाना ता फिर इनी बेहिमानी ठगी पाप अपराद क्यों गुरु जी सा नू ए समझाना चान देने की प्यारेओं चू उठादिक नू बेस बनाके जे तुसी माडे करम कर देओं ता आखिर उनना ने नालता नहीं जाना ते जिंदगी विच प समाल दा मतलब समाल दा है जिसमनुक ते परभू रहमत करदा है उनू गुरु मिला दिन्दे ते जिसनू गुरु दा मिलाप हुजन दे है और फिर रभी गुनाइन समाल दा है मतलब implement करदा है जिस मनुक्ते प्रभू रहमत करदा है का रहमत दी निशानी ए है कि उन्नु गुरू मिला दिन दे पाव ओ गुरू दे नाल मिल जन दे गुरू दी शर्न विच चला जन दे ते ओ रबी गुनानू समभालदा है गुनान दी गाल करदा है ये राबदी रहमत है, राबदी रहमत ये निशाननी है, राबदी किरपा पांद आए एक को एक साधन है, कोहो नालक तीजाय पहरbell प्रानी से जाय मिले हर नाल, ताक गुरु जी कहने ने जेडे प्राणी हरी नाम संभाल देने रब्वें गुनादी गाल कर देने गुरु दसे राहां ते चल देने रब्वें गुनादी नाल सांज पान देने ए ऐसे प्राणी राब्दे नाल जा मिल देने रब्दा रूप हो जाने ने ए जिंदगी दा तीजा फैर है यानि जो गुरु दर्शाए राहां ते चल देने रब्बी गुनादे तार निहं देने और आप दे नाल मिल जान देने गुन कहे गुनी समामने आ गुन गान गाण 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 गुनी प्रभु दे अंदर ही हो कर सेवा सात्गुर्ग इव हर हर नाम ते आई चाउथे पहरे रैन के वनजार्या मित्रा हर चलन वेला आंदी इनू आदी नी पढ़ना आदी दा मतलब हुजेगा किसे चीज दी आदत बननी आंदी आंदी दा मतलब ले आंदी ता गुरु पाथश्या जी कहने ने हे शुब गुना दे वनज करनवासते आए जीव नजारे मित्र जिंदगी दे चाउथे पहर प्रभु ने जीव दे इथु तुरंदा वेला ले आंदा है यानि आखर मौत आजन दी है शरीर छड़ना पेंदना हर बंदेनू चाहे कोई जिनना मर जी लंबा जीवन जी लवे बाबा फरीज जी के इनने जे सौ वरें जीवना पी तान हो सीखे सैक्ड़े साल लंबी जिन्दगी जीन तो बाद वी आखिर मौत ता ओनी ही ओनी ए निश्चित है ए पक्का है एज तो कोई बाचनी सकता ता हेवन जारे मित्तर जिन्दगी दा चौथा पैर ए है के प्रबू सारें दा आखरी समाले उन्दै पाव की रब्नी रजा दे अंदर हरिक दे जीवन दा जो शरीरक जीवन दा अन तै हो जन्दै इसलिए सानुकी करना चाहिद है कर सेवो पूरा सत्गुरू वणजारया मित्रा सब चली रेन विहांदी विहांदी नी पढ़ना विहांदी विहांदी दा मतलब गुजर दी बीत दी कर पूरा दा मतलब पूरा जान के अपोल जान के सेवो दा मतलब शर्नी पवो कि हे जीव बन जारे गुरू नू अपोल समझ के गुरू दी शर्नी पवो गुरू नू अपोल समझ के गुरू दी शर्नी पवो सब चली रेंड विहांदी क्योंकि सारी जंदगी दी रात बीट दी जा रही है जिंदगी द आते बीदी जा रही है पल-पल करके विस्वे चस्यां कडिगां पहरां थित्ति वारी महां हुआ विस्वे चस्यां कडिगां पहरां थित्ति वारी महां हुआ विस्वे चस्यां पल-पल करके कड़ी-कड़ी करके दिन-दिन करके जिंदगी समा जिड़ा है ना बीदा जा रह इनु अवगुणा विछ खचत हूनतूं, बचाओ, बचो इस चीज तूं, शुब गुणा देता आरनी हो, सारी जिन्दगी तो हडी बेकार अवगुणा दे विछ बीत दी जा रही है, सुचेत हो, हर सेव हो, खिन्खिन, तिल मूल ना करे हो, जित अस्थिर जुग जुग हो खिन्खिन दा मतलब पल-पल, ता गुरु जी कहना ने स्वास स्वास, प्रबू दे गुणा नु याद करो, सिफ्त सला करो, गुणा दे ता आरनी हो, एक कम दे अंदर बिल्कुल भी आलस ना करो, ते लमूल ना करे हो दा मतलब आलस ना करो, कि चंगे कामकाल तो कर लागा साचकाल तो बोलना शुरू करांगा, नफरत काल तो चाड़ देंगा, टेल ना करो, बिलम पापंग नहें बिलम तर्मंग, चंगा काम करन लगयां देर ना करो, हर सेवो खिन-खिन टेल मूल ना करे हो, रब्बी गुणा दे ता आरनी हो, ते एक चंगा काम करन लगयां टे जीवन वाले बन जाओगे, हर पल अटल आत्मक जीवन तुसी जी सकोगे, ऐसी जिन्दगी जीवो, जिस करके अटल आत्मक जीवन जी सको, ते एश्ट आंगदे नाल अपने जीवन नों जीवो, गुना दित आरनी होगो, टेल ना करो. हर से ती साद मानों रलिगा, जनम मरण दुख खोवो, रलिगा दा मतलम मौजा, खोव दा मतलम मिटा देओ, जनम मरण दा मतलब जनम तो लेके मरण तक दे दुख, ता गुरु पाधिशा जी कहने ने, जे तुसी रभी गुना दे तारनी होगे, ना प्रभू दे मिलाप दा नंद मानोंगे, प्रभू दे मिलाप दियां मौजा मानोंगे, ते जनम तो लेके मरण तक दे सारे दुख खतम कर लोगे, तो आजे सारे दुख खतम हो जानगे, कि में जे गुरु दे दस से राते चलके गुना दे तारनी होगे, देखो किना सोखा काम मैं, कि जिन्दगी तासा जीनी मी है, जदो जीवन जीना ही है, ता फिर नफरत क्यों प्यार नल जीलो, जदो जीना ही है, ते फिर हंकार क्यों निम्रता नल जीलो, जदो बोलना ही है, ता फिर ओखे सुखे बोल क्यों बोलने, प्यारे मिठे पुवित्तर बोल, प्यार वाले बोल लो, जिस कर कि तुसी रापदे मिलापदा भी अनांद मानोगे और सारी जंदगी दे दोख भी खतम कर लोगे। राप विच और गुरु विच पे इधना समझो राप गुरु है गुरु राप गुरु है ग्यान गुरु है राप गुरु है राप ग्यान दा मुझस्मा है ग्यान दा पंडारा है गुर परमेशर एक को जान इसले गुरु और प्रभु दे अंदर पे इधना समझो जित मिल जेस गुरुनु मिलके पगत सुखानदी दा मतलव राबदी पगती चंगी लगधी है। राबदी पगती दा मतलव रभी गुना देता आरनी होना, रभी रजा दे अंदर चलना, ए जीवन बड़ा चंगा लगदा है। गुरुनु मिलके चंगा लगदा है। गुरु तो बिना नहीं, को कि गुरु तो बिना एरा किसे निदस नहीं नहीं, किसे जोच्षी कुल जाओगे हो तो अनु कहेगा काले छोले नहर विच रोड़ाओ, किसे बाबे कुल जाओगे हो तो अनु कहेंगे पाठ करालो, किसे बाबे कुल जाओगे हो कहेंगे पीर ते चार्चों किया पार जो, उन्हाने राबदे गुना दे नाल ते जोड नहीं नहीं। कोई कहा गवर्त रख लोन राते कर लो, गिंती मिंती दे पाठ फूजा कर लो, लोके ही जोड़नगे न। जड़ी राबदी पगते ना, रब्मी राते तुरना, रब्मी रजा विच तुरना, ए प्यारी लाग दिये गुरूनू मिले आँ, गुरूनू मिलके आरे दे नाल चिरना वी चंगा लाग दे है, गुरूनू मिलके बच्चेयां दे टुकडे टुकडे गलेयां दे हार पो आ फिर बंदा हिूमन राइट स्वास्ते लड़ता है फिर बंदा इनसानिगत दी गाल कारता है इसलिए गुरु और रापदे अंदर फेद ना समझो गुरु दे दसे राहां ते चालके ही रभी गुनावला जीवन जिड़ा है उचंगा लगदा है उदनल सांज पेंदिए कोहो नानक प्राणी चौथे पहर है सफले उ राइन पगतान दी इनुप पगतानी पड़ना पगतान आ गुरु पातिशाजी के इनने जेड़े प्रानी जिंदगी दी राध्दे चौथे पहर मतलव जो इंसान गुरु दे दसे राहां ते चाल दे ने उना दी जेड़ी आरी राट सफल हुझन्दी। जिड़े गुरुदे दसे राहते चल दे ने, जीवन दा चौथा पैर है। एन आ दा जीवन दा चौथा पैर, सारी रात, पूरी जिंदगी, उना दी सफल हुझन्दी है, काम्याब हुझन्दी है, tour giyvan दे हर पड़े अंदर, रभु गुनाद कि डिल्प जीवन म्भारख हुं जान्ग सिरी राग महला पजवा है , पनीड़ को उद्रे माहें दा मतलब मां दे पेट विच ता गुरु पात्षा जी कहने ने कि हे जीव मित्तर मनुखा जंदगी दी राद दे पहले पैर प्रभू मां दे पेट विच जीव दा पैंतला रखदा है मतलब मां दे पेट दे अंदर जीवन उटिका दिन दा है ए जीवन दा पहला पैर है के जीवन दे पहले पैर विच रबी हुकम दे अंदर जो बच्चा है मां दे पेट दे अंदर निम्दा है मां दे पेट दे अंदर टिकदा है दसी मासी मानस किया इनू दसी नहीं पढ़ना और मासी नहीं पढ़ना जी मासी पढ़ो गे ते मासी दा मतलब मा दी पहन, मासी दा मतलब महीनिया विच बिंदी लगा के मासी, दसी मासी मानस किया, मानस दा मतलब मनुक, पूरा शरीर, महुलत दा मतलब समा, जी मैं ऐसी कहना है ना कि ऐस दी गारंटी किन्नी है, किन्ना समा ए मकान रहेगा, महुलत तो गुरु पाथिशा जी कहने। जिन्दगी नहीं मिली ये दा मतलब नहीं कि डेट फिक्स किती है मुहलत दा मतलब की सीमत जिन्दगी है असीम जिन्दगी नहीं है कोई पिना साल जी सकते है कोई सौ साल दो सो साल जी सकते है हजार साल जी लवे लेकिन मरना कोईगा सीमत जिन्दगी असीम नहीं है कर मुहलत दा मतलब की जिंदगी नू सीमत रख्या ते एस सीमत जिंदगी दे अंदर करम कमाहें दा मतलब मनुक करम कमांदेने चाए उचंगे कमांदेने चाए माडे कमांदेने सीमत समा है जिंदगी दा ते उस जिंदगी दे सीमत समें विच मनुक करम कमांदेने अगला बचन गुरु जी करते हम मुहुलत कर दीननी करम कमाने जैसा लिखत तोर पाया तोर दा मतलब तुरों शुरूतों लिखत दा मतलब हुकम लेख रजा पाना इना सारयां दा मतलब सिस्टम ता गुरु पाथशा जी कहने ने जीव लई जिन्दगी दा समा मुकरर कर दिता जान्द है करम कमाने मनुख करम कर देने करम कमान देने ते कैसे कमान देने जैसा लिखत तोर पाया जिमे दा तोर तोर तो लिखिया हुया है यानि रब्भी हुकम दे अंदर हुकम तो बाहर कोई करम नी कर सकता चंगे करोगे हुकम विच चंगा फाल मारे करोगे भुकम विच मारा फाल ते दूजा लिख जोसी भोल दे 야 जोसी कार दे औ जैसा सबहर बिलीप सिस्टम बन दे जैसे सबहर थोट शुन देने वैसे emotion सुनदेने वैसा behavior बनी जाने वैसे करम करी जाने वैसा फल मिली जाने तक गुरू जी कहने ने जीव ओ हो जे करम कर देने जे हो जे लिख्या है पाव के हुकम दे अंदर सारे जीव करम कर देने मात पिता पाई सुथ बनिता तिन पीतर प्रभू संजोया संजोया दा मतलब रलादिता जोर दिता परचादिता मां प्यो प्राप उट्तर इस्थी आदिक इना समंधियां दे विच प्रभू ने रचा मचा दिता मतलब जीवन मिल गया जीवन विच मां है, बाप है, पैनने, प्राणे, तिंहा, पुत्तर, आदे, कृष्टेदार ने इनद विच बंदा फिर राचमिच जानदा है, इनद अंद फिर मिल जंद है इनद विच मिल के जंदगी जीनदा है करम सुकरम कराए आपपे इस जनते वस किछना है कि जीव दे अख्तियार विच कुछ नहीं प्रभू आप ही चंगे और माडे करम करोंगा है उन एन नो सम्झ लगयाना सानो प्रोब्लम आ सक दिया कन्फ्यूजन हो सक दिया कि प्रबू ही चंगे और माडे काम कराने भповे देवस कुछ भी नहीं तब फिर ता ओधी सजासा म tracking मिलनी नहीं न चाहिये क्योंकि चंगे काम राब करा रहे हैं, माडे भी राब करा रहें एदा मतलब ते फिर होया कि बलातकार भी राब भी करा रहे हैं चोर यहां राब करा रहे हैं, दाके राब मरवा रहे हैं, बंदे दे वास्विच ते कुछ नहीं है, तो ऐ चीज थोड़ी समझन वाली है, वैसे ऐसी बहुत वारिस्ती विचार कर चुकते हैं, कि बंदे दे वास्विच हुकम तो बाहर कुछ नहीं है, सिस्टम तो बाहर कु कुछ नहीं कर सकता, जे ऐसी चाहिए कि मैं पानी दे विच मच्छिना दी तरह रहता है, मेरे वास विच नहीं है, जे मच्छिना चान की बंदे दी तरह बाहर पानी विच जल जनतू रहनता नहीं, रैसे करने क्योंकि सिस्टम नहीं है, यानि सिस्टम तो बाहर बंदे दे व कि ओ हुकम नो यूज ठीक करना चंद है जा नहीं करना चंद है। मसाल वजों, जबान दे नाल बंदे ने बोलना है, बिना जबान तो बंदे तो बोले आनी ना जाना। हुन सिस्टम दे अंदर जबान बोल रही है, पर एह हुन बंदे दी आपनी मर्जिये पे ने जबान दी वर्तों कि में करनी है, चंदे बोल बोलन ते जा मारे ते, बंदे दी मर्जी है, चंदे और मारे बोल सिस्टम विच ने, लेकिन हुन एन जबान कि में यूज करना है, ब जगत बनाया है, असी उना नेमा दे अंदर किमें विचर रहे हैं, किमें अपनियां अखां, जबान, हथां, पैरा नुकाम विच लेऊं देयां, चंगे वास्ते जा मारे वास्ते, ता सारी पंक्ती दा पाव ए हुएगा, कि रब्मी हुकम तो बाहर जाके, करना इस जीव दे माहें, गुरु जी कैनने जिन्दगी दी राद दे पहले पैर, प्रभू ने प्राणी नू माँ दे पेट विच पादिता, पाव कि इस नू माँ दे पेट दे अंदर रख्या, दूजे पहरे रेन के वन जारेया मित्रा, पर जवानी लेहरी दे, लेहरी ना मतलब लेहरा, लेहर तो बहुचनी शवद है, लेहरी ना मतलब लेहरी दे, गुरु जी कैनने कि जीवन दा दूजा जो पैर है, शिकर ते पहुंची हुई जवानी उछाले मार दिये, जदो बंदा जवान हुंद है ना, जवानी दे उछाले उंदे ने, एदे अंदर हार्मून दी होंदे नाल-नाल एदे अंदर जो साइकोलोजी कली भी कुछ फरक पेंदे ने, मनो वे ज्यानिक तोरते है, एदे विचारां विच फरक पेंदे ने, जिन वसियाने ने उखाम बला के जन देने, ते फिर एक आश मंदल विच कुड़न दा यतन कारता है, एदे अंदर जवा हंकार विच, जवानी दी मस्ती दे अंदर, जदो मनुखी मन हंकार विच मस्त रहन दे, फिर एदे चंगे और मंदे काम विच तमीज नहीं करता, कि चंगा की ये ते मंदा की ये, इस बर एदे सोच दे ही नहीं, हंकार दे अंदर, हंकार पर एक करम एक करी जन दे, चाहे उ priority complex which चाहे उस priority complex विच पैके चंगे मंदे दी पचान करन तो बिना बुरे पलेणू पचानन तो बिना ही जवानी दे नशे दे आन्दरे बंदा काम करी दो बुरा पलाना पचाने पराणी आगय पंथ करारा पंथ दा मतलब रस्ता करारा दा मतलब कर रहा हुख जवाननी दे हंकार विच प्रानी एनी पिछान दा कि मैं बुरा कर रहा हुआ कि चंगा कर रहा हुआ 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 ह संदेश दिता है सानु कह कभीर किछ गुन वीचार कि जो तुसी करम कर रहे हो एदा रिजल्ट ना विचारों की दा रिजल्ट की निकलेगा गुरुदी ने पावन बाने विच बचन कीता है ना आगा हूं कुतराग कि अग्दे सोचो दे लम्मी नदर नहा लिये दूर और और तुसी कर रहे हो सोच रहे हो ऐसी वरडिंग दा ऐसी ऐसे बिहएवियर दा और ऐसी मेन्टैलीटी् daylight नतीजा की n Hoje जे ता बोल चंगेने बहेवियर चंगा है सोच चंगी है ताउदार रिजल्ट ना चंगा निकलेगा पर जे सोच माड़ी बोल माड़े बहेवियर माड़ा ते दा रिजल्ट भी ते चंगा नहीं ना निकलना अगे ओख्याई होएगे ना जंदगी विच जिनने लोक आज ओखे ने दुखी ने वो इस करके ने क्यों न दा है एदा अगे ओन वाले टाइम दे अंदर जिडा अगला रास्ता है उखा है मेरा जीवन ओखा होएगा पूरा सत्गुर कभूना सेवया सिर्ठाधे जम जंदारा ठाधे दा मतलब खड़े ने सिर्दा मतलब सिरुपे होमे दे अंदर मस्त रहके मनुख पूरे गुरु दी शर्णी नी पेंदा, पूरा सत्गुर्व कभूना सेवेया। हंकार दे कारण मनुख ने पूरे सत्गुर्व दी सेवा नहीं कीती। पाव गुर्बानी दे दस्वे राहां ते मन बचन करम करके नहीं चलेया। ते जिनने गुरु दी शरण नहीं लई। गुर्मत आश्य इनवो जन्दगी नहीं जेवी सिर्थाटे जम जन्दारा उन्हाज लोगन कीआज मोट कूक दी उन्हाज लोगने आत्मक केम सब्सक्राइð उन्हाज रादेim जो गुरु दस्थी राहा थे नहीं चल दे त्रमराएघ जब पक्रस बवरे तब क्या जबाब करे पक्रस्ता मतलब फड़ेगा बवरेदा मतलब कमले जीव करेदा मतलब करदा है जा करेगा जदो तरमराज दे काबू आएंगा तरमराज फैसला करेगा फिर की जबाब देएंगा तरमराज दा मतलब फड़ेगा तरमराज दा मतलब कुदर्ट दा बजवा नियम जदो कुदर्ट दे बजवे नेम दे वा सविच पैंगा और उना कुदर्टी अटाल नेमा दे अधीन जदो तिरी जिन्दगी दी विचार होईगी ते फिर की जबाब देएंगा की जबाब देगा तरमराज जब लेखा मांगे आपना बड़ी वरिये विचार कर चुके हैं कई ऐसे माँ बापने जो अपने बच्चेयानों छाड़की चले गए ने तो जेव ना तो एक आल पुछ ही जाय कि पलेओ बच्चेयानों ऐस करके जनम दिता सी तक ही जबाब या ना कोई जबाब नहीं न वैसे जो मर जी जबाब देई जान पर जबाब तै नहीं कई बच्चे ऐसे ने जो माँ बाप दी निरादरी कर देने माँ बाप दिया सही लोडा पूर्णा ने की तिया माँ बाप नू करों कर दिया हुआ है तो जे उनना तो कुछे की बच्चे आं दे ए फर्जन देने तक ही जवाब देन गे ओ ए तरमराद है ए समाज विच्चों मनुख नू किन्ना कुछ मिलेया है जमीन जैदा थांद आउलोत बगएरा बगएरा ते जे साठे तो समाज पुछे भी समाज नू तो आडी की देन तुसी समाज नू की देन गित्ती है तक ही जवाब दवेगा बंदा गुरू जी ने साठे वास ते अपने बच्चे तक वारे आप तत्तिगा तमिना तक बैठे ते अपने सीने विच्छुरा खाता अपना शेष दिता थी जाल की ती गुरू जी सानू कहा है गए सब सिख्छन को हुकम है गुरू मान्यों गरंत ते जे आज साठेतों को करते दिये स्कुद्रत दे अंदर करते नेकिन ना कुछ दिता सी कदे राबदा शुकराना ने कीता की जवाब देओगे ते जे मैं तो हड्डे सामने जो कुछ गल्ला कर रहे ह। मैं अपने आप तो पुच्छां पी पाई मोरसयां जो कुछ ना वीरां सामने बानके बेठ क्या है तो अंदरों मी ऑउ üz है कि अंदरों बारों एक के हैं। तो ग्त्रों ऑवाज आ जाए हो पिए पिंद्रों बारों एक तही फिर में केडा जवाब दै आंगा एनु कैंदे ने औरम राय जब पूछ इस बबरे, जदो जी कुदर्ती नियम ने, एना देवास बिच पहेंगा, ति की जबाब दमेगा? हुन आज ते मैं कहा दियां कि मैं फेलता हूग्या, मैंनों मास्टर ने नमबर नहीं दिती, ति जे मास्टर कापियां मेरी यहां लेया के चार बंदेयां दे सामने राके देपी सवाल वेखो ते लिखे आया ने की है, ओ वेखो, ति जदो कुदर्ती नेमा दे फिर मैं की कहांगा, एनू केंदे ने तरह हमरा है जब, पूछ सबब पूरे, तक की जबाब दमेंगा, जबन, बंदे दे अंदर उचाला मारता है, और बंदा हंकार दे अंदर मस्त हुया, सच तो कई वार दूर चला जब, तीजे पहरे रेंके वनजारया मित्रा, बिक संचे अंध अग्यान, बिक दा मतलब आत्मक मौत ले आनवाली जहर, संचे दा मतलब इकठा कारता है, अग्यान दा मतलब ग्यान ही इन मनुख, जिन्दगी दे रात दे तीजे पहर, माया दे मोविच अनना हुया, ग्यान तो सखना, आत्मक जीवन नो मार मुकान वाला जहर इकठा करता है, आत्मक जीवन दे रात तो बिलकुल अनजान, आत्मक जीवन दे ग्यान तो सखना, प आत्मक मौत ले आनवाला जहर इकठा करता है। देखो जहर केड़ा है काम, क्रोध, लोग वगेरा इन आ ओगनानु वर्तंदे नाल साड़ी आत्मक मौत हुजन्दी है। अंतर लेहर लोभान, उत्र दा मतलब उत्तर उलाद, कलतर दा मतलब इस्तरी और लोभान दा मतलब लोभवान, लोभी। मिच माया दे मौ दे अंदर फस्यारा है। लेहर पैदा हुंदी है, ओदों ये मारे करम करदा है, उत्तर, इस्तरी, मो और तान आदिक दे लोवे, मो दे अंदर फस्च दे, अंतर लेहर लोभान, परानी, सो प्रभचितना आवे, लोभान दा मतलब लोभी, परानी दे अंदर लोभ दिया, लेहरा उठ दियाने, मनुख लोभी होया रेंद आप, ते एनो प्रभू कदे वी चेते नी ओंदा प्रभू चेते ऑँनदा मतलब लॉब लोभी चेते नी ओंदे, सचाई, दया तरम, लोभी मनुखनौ किते ने चेते चीजां, जे चीजां चेते मनुख ने लोबी होना ही ने सी। कदे लोब दी बिर्ती आजन दी एक उते वाली कदे बिगाना हाक खान वाली सूर दी बिर्ती आजन दी है कदे दे अंदर हाथी दी बिर्ती हंकारी पैदा हुजन दी है कदे अंदर लोब लाब लालज साप वाली बिर्ती पैदा हुजन दी है इनना बहुत पशु बिर्तिया दे अंदर पठकदा मनुख दुख पांदा है। मनुख ने अपने अंदरों सिर्जनहार मालक नू कुला जिता है। कहुनानक प्राणी तीजय पहरे बिक संचे अंध अज्ञान। गुरुजी कहने जिन्दकी दी रात दे तीजय पहरे अनना ग्यान हीन मनुख आत्मक मौत लियानवाला थानरूप जहर इकठा करदा रेंदा है। जो आत्मक मौत लियानवाले करम ने ओ करदा रेंदा है। काम करोद लोप दे अंदर फसे अरेंदा है। ओ करम करदा है जिडे आत्मक मौत लियानवाला जहर है। चौथे पहरे रेंदा के वनजारया मित्रा दिन नेड़े आया सोय, सोय ता मतलब ओ ता गुरु जी कहने ने जिंदगी दे चौथे पहर दे अंदर हे वनजारय मित्र ओ दिन मी नेड़े आजंदा है। ओ दिन केड़ा जदो है संसार नुशाड कितले जाना है। जिस तिन मौत आजाने है। ओ दिन मी नेड़े आजंदा है ना। पल-पल करके फूटे का जो पानी समा भिहाजदा रिंदा है। और होले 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 मौत नेड़े आजंदी है। पता ही नी लगदा बचपन कि शॉर अवस्था विच। कि शॉर अवस्था कदो जवाणी विच। ते जवाणी कदो बुड़े पेदे अंदर बदल गई ते बुड़े पेतो अगे ते साफ मौत दिस्ती हुए है। बच्छे नों अगे जवानी दिस्ती है। जमान ज़दो अग्य बेंद है उनु बुड़े इपा दिसता है ते जदो साडेवर के बुद्धे अग्य चाती मार देन अग्य थो नो मौत ही दिसती है जिन्दगी दा होरता को अग्य को पुड़ाव है नहीं ना ता गुरु जी कहने ने होले होले ओ मौत वाला दिन मी नज जबीक आजन दे, ताम गुरूदी सानों समझा रहे ने, मौत तो डराई नी रहे, सगों के रहे ने, गुर्मुख नाम समाल कुँ वनजारे मित्रा, तेरा दरगाह बेली हुए, गुर्मुख दा मतलब गुरूदी जर्ये, गुरूदी शर्णी पैके, कि हे वनजारे मित्र, रब्विं गुनानु संभाल, नाम दा मतलब रब्विं गुनानु संभाल, रब्विं गुना दी वर्तों कार गुरू दी शर्नी पैके, रब्विं दरगा दे अंदर तेरा बेली होईगा, मददगार होईगा, यानि जो रब्विं गुन ने, वो तैनू रब्विं दरगा व अंते होई सखाई, सखाई दा मदद मददगार, अंते दा मतलब अखीर वेले, गुरु दी शर्नी पै के हे प्राणी, रभी गुनानू संभाल, रभी गुनानू इंप्लिमेंट कर, अखीर ए गुन ही तेरे सहाइक बननगे, अखीर तेनू आत्मक मौत तों ए गुन ही बचा स इसलिए गुरु दी शर्नी पै के रभी गुनानू जंदगी दे अंदर इंप्लिमेंट कर, एहे मोह माया, तेरे सांगना चाला है, चूठी प्रीत लगाई, चूठी दा मतलब तोड़ना ने बनवाली, माया दा ए मोह, जिस्विछ तुँ फस्या हुया है, ए तेरे नाल नह पचायЕगा, एदे नाल तुछ उटा प्यार लाया हुया है, ए ऐ सच्चा प्यार भी नहिए, माया दा मोह, ए तेरे नाल ने बन वाला नहीं, ए चूठा प्यार है, ते माया दा मतलब पैसा वग्यरा नहीं है, माया दा मतलब हो सोच, जो सोच सानू इक दूजे विक कर दी है इस सोच दा मो माया दा मोय ता गुरु जी कहने जो माया दा मोय ने तेरे नाल थोड़ा निबने आत्मक जीवन विचे ने साथ थोड़ा देने ए ता तु चूठी परी इतलाई फिर ने चूठी सोच देनाल सगली रेन गुदरी अंधियारी सेव सातगुर चानन होए गुदरी दा मतलब गुजर गई अंधियारी दा मतलब माया दे हनेरे वाली जिंदगी दी रात माया दे मो दे हनेरे विच बीत दी जा रही है हनेरे विची बीद्टी जा रही है सेव सत्गुर गुरु जी कहने ने गुरु दी सेवाकार गुरु दी शरन ले चानन होये जिस करके तेरी जिंदगी विच चानना हो जाए सारी जिंदगी अज्ञानता दे हनेरे विच बीद्टी जा रही है इर्खा द्वैश वैर विरोध दे अंदर बंदा जिंदगी बिताई जा रहे है ना और चिंता माँ चोड़े काड़े अंदेशे फिक्रां दे विच जीवन गुजार रहे है पर गुरु जी केंदने पॉसीबिल्टी है गुरु दी शर्नी पौ तेरी जिंदगी बित चानन हो सकदा है तेनो जीवन दी सही सूझ मिल सकदी है तेरे अंदर सुखा दा चानन अनांदर चानन ग्यान दा चानना पैदा हो सकदा है गुरु दी शर्नी पौ कहो नानक प्राण डिन नेड़े आया सीए। गुरु जी कहने ने, जिन्दगी देराथ दे, चौत दे पहर, ओ देन नेड़े आजंत है , जदू ऐ दुनिया नू छाड़ देना है, जदू मौत आजानी है। शरीरक मौत हो जाएगी। तो ओ दिन वे एक दिन नेड़े आजाना है। ता जदों पाईये थी सदा रहना नहीं, एक दिन मर ही जाना है, ता जियोंदे ते ना मरो, जिंदगी नो ता जीवो, जिंदगी दे अंदर शुब गुना दे ता आरनी होगो, जियोंदे ता ना मरो, जिंदगी जीवो, मौत ता एक दिन आही जानी है, शरीरक मौत हो जानी ह इसलिए आपने जीवन नो चंगा बनाओ, आपने जीवन वे चंगा करो, चंगा सोचू, चंगी जिंदगी जीवेगा। तक गुरुपाथशाजी केंद ने गोविंदा लिखिया आगया। साड़े नाल चले आरें ना साड़ा चंगा मंदा सबाव। तो चंगे मंदे सबाव मताबक ही सानु जिंदगी मिल दी, सारी जिंदगी साड़ा कमाना नाल चलता है। जो सी बोल रहे हैं, जो सी सोच दे हैं, जो सी कार दे हैं, ओदा ही रिजल्ट साड़ी जंदगी विच चंगा जा मारा निकल दा है। लिख्या आया गोविंद का ए गोविंदा लिख्या हुया है। मतलब की राबदा हुकम है, लिख्या हुया दा मतलब हुकम है। ए रबी हुकम है, कुदरत दे अटाल नियमने कि जो तुसी लिखोगे, जो कमाऊगे, ओ तो अडेनाल सारी जिंदगी चलेगा। और आखिर ऐस दुनिया नुक्षाड़के तुसी चले भी जाओगे, ते फिर बात दे विस्त्वा डचंगे और मारे दे रूप विच नाम लिया जाएगा। एक रत्ती बिलम ना देवनी वन जारया मित्रा, उन्नी तकड़े पाए हाथ। ते रती नी पड़ना रत्ती, बिलम दा मतलब देर, देवनी दा मतलब देंदे। ता उन्नी रत्ती बिलम ना देवनी वन जारया मित्रा, उन्नी तकड़े पाए हाथ। जीडे जामने ओ एक पल भी देर नी करनगे, उन्नाने हाथ तगड़े पाने ने हाथ। यानि देर नहीं करनगे तगड़े हाथ ऐसे पानगे प्योना दे हत्ता तो बाच भी नी सकते। आत्मक मौते मारे गन्दै पहली गाले ते दूजी गाले जड़ी शरीरिक तोर ते मौते ओदे तो भी बंदा बाच नहीं सकता आखिर मरना पिंदै लिखिया आया पकड़ चलाया मन मुक्सरा दुहिले लिखिया आया दा मतलब सदा ते उन लिखिया आ रहे है उदर ती नेम जड़िया आरेया है हुकम रजायी चलना नानक लिखिया नाल जरो तो असमसार बणया है ओधों तो ही लिखिया आरेया है ओधों ते कुळर्थी नेम तुरुय आरेने पकड़ चलाया कि करम जेड़े ने बंदे लिखिया चलान्दे ने ..鐵 चंगे जा बाड़े कि बंदे नो करम ही अक्सर पकड़ के चलान देने करमा अनुसार ही ए बंदा जिंदगी जीन देने और जिड़े मंदे पिछे तुरनवाले आप उद्रे मनुख ने ओ हमेशा दुखी रहन देने जिननी पूरा सत्गुर सेवया से दरगा सदा सुहिले सुहिले दा मतलब सौखे एवी लिखिया आ रहा है शुरू तो नेम तुरिया आ रहा है कि जिनना ने पूरे सत्गुर में सेवया है मतलब जो पूरे गुरू दे दसे रात तुरे ने और अब्वी दरगा दे अंदर हमे करम तरती शरीर जुग अंतर जो बोवे सोखात करम तरती दा मतलब करम कमानली तरती जुग अंतर दा मतलब जुग विच यानि जगत विच यानि मनुखा जीवन दे अंदर तहे जीवन जारे मनुखा जीवन विच मनुख दा शरीर करम कमानली तरती दी तरह है जे हो जया एदे विच कोई बीज बीज दा है वो हो जय यो खालिन दे मनुखी जिंदगी अंदर ए शरीर मानो एक तरती है एदे विच जैसा कोई बीज बीज दे वैसा फल खालिन दे जे जे कुई negative सोच दहता, negative हो जंदे, जे कुई positive सोच दह, बोन जंदे, चंगे काम कारदा है, चंगे फतल मिल देने, मारे कारदा है, मारे मिल देने. कहो नानक, पगत्सोहें दरवारे मन्मुक सदा पवाँ, č dedicated ना मतलब हो आए जान देने, कि जो प्रभुदी पगती करनवाले राब दे प्यारे ने, ओ हमेशा ही रभी द्रगा दे उत्ते शोबा पांदे ने, ते जड़े मन दे पिछे तुरनवाले आप फुद्रे ने, ओ लोक हमेशा हमेशा ही हुवाए जान दे, उना दे जीवन दे अंदर सिरफ और सिरफ कुवा आटलिंगा रह जन दियाने, पठकना रह जन दिये, लेकिन जो राब दे प्यारे ने, ओ हमेशा ही ऐस संसार दे उत्ते थिर रहन दे ने, शोबा पांदे ने, ते मन दे पिछे जो तुरनवाले ने, ओ हमेशा ही पठकना दे अंदर पहरन दे ने, अपने जीवन नों बरब कुछ अबाद कुछ